और आप देखिए इस चिट्ठी में कौन-कौन शामिल है। चिट्ठी वाले बुद्धिजीवियों की कुंडली बताता हूं। विनायक सेन, जिन पर रायपुर की अदालत ने राष्ट्रद्रोह का आरोप में आजीवन कैद की सजा सुनाई थी। Anurag Kashyap, जो लगातार फिल्मकार हैं और विवादित ट्वीट्स करते रहते हैं, प्रधानमंत्री को इन्होंने लिखा कि आपने क्या ट्रोल करने वालों को क्लास दी है। उसके बाद अपर्णा सेन, जो कि इस चिट्ठी की मुख्य कर्ताधर्ता हैं, शारदा चिट फंड घोटाले मामले में ईडी से पूछताछ जिनकी हो चुकी है। अपर्णा सेन शारदा ग्रुप की मैगजीन परोमा की संपादक थी और ये उनकी कुंडली है। और एक और शख्स आशीष नंदी, जिसका मैंने जिक्र किया था, जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल में ये कहते हैं कि ये अभद्र और असंस्कृत बनाया बयान होगा, लेकिन ये सच है कि सबसे भ्रष्ट व्यक्ति ओबीसी, एससी और बड़े पैमाने पर एसटी से आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि मैं एक उदाहरण देना चाहूंगा, सबसे कम राज्य भ्रष्ट राज्य पश्चिम बंगाल है। पिछले 100 वर्षों में ओबीसी, एससी, एसटी वर्ग के लोग सत्ता के नजदीक नहीं पहुंचे हैं। ये पूरी तरह से स्वच्छ राज्य है और ये लोग एससी, एसटी की, ओबीसी की रक्षा करना चाहते हैं। मैं रुख करता हूं Malini Awasthi का, वो काफी देर से कुछ कहना चाह रही हैं। मालिनी जी, ये कुंडली हम, मैंने बताई जो है कुछ लोगों की, कुछ तथाकथित बुद्धिजीवियों की। क्या आपको लगता है इसी चिट्ठी के अंदर, इस चिट्ठी का एक मुख्य अंश है जिसमें देशद्रोह की व्याख्या है और कहा जा रहा है कि लोकतंत्र में अगर कोई सवाल पूछता है तो वो बारूदी बुद्धिजीवी हो जाता है, वो देशद्रोही हो जाता है, लेकिन Article 19 हमें पूरी आजादी देता है अपनी बात रखने की।
अमीश जी, ऐसा है कि मुझे बड़ी खुशी है कि ये कुंडली तो हमने 2014 में ही बांच ली थी। विवेक जी हैं यहाँ पर, Ashok Pandit जी हैं, पूछिए, हम लोग अपने अपने घरों से निकल करके दिल्ली में आए थे अवार्ड वापसी गैंग के खिलाफ, और तब तो किसी को भी नहीं मालूम था कि इसका क्या अंजाम होगा, क्या सफ़र है, लेकिन हमने इनको पहचान लिया था इतने वक्त पहले कि ये इनकी प्रवृत्ति है, ये एक इंटॉलरेंस से उपजा ये इंटॉलरेंट शब्द है।
जी
जितनों का आपने नाम लिया, मैं इनमें व्यक्तिगत तो एक एक व्यक्ति की यदि कुंडली मैं बांचने लगूं तो फिर वही वाली बात है कि अभद्रता की बात मैं नहीं, लेकिन Anurag Kashyap जिनकी पिक्चरों में अभद्रताओं की सीमा जो पार कर चुके हैं, अपर्णा सेन, मैं शोभा जी का देख रही थी, शोभा मुदगल जी ने बोला है कि अपर्णा सेन ने उनसे कहा दस्तखत करने के लिए। कोंकणा जी अपर्णा सेन की ही बेटी हैं, रामचंद्र गुहा जी का क्या स्टैंड है सबको पता है, विनायक सेन कौन है सबको पता है। तो मुझे लगता है कि अब ये एक ऐसा मसला हो गया कि आम आदमी को हंसी आती है जब वो सुनता है कि ऐसा कोई खत आया है जिसमें इस तरह की कोई बात लिखी है, क्योंकि सब जान गए हैं कि ये एक तरह का एक जलजला पैदा।
एक सेकंड रुकिए आप, शोएब जी रुकिए आप।
एक मिनट, एक सेकंड, दूसरी बात, एक मिनट, दूसरी बात, जो बात मैं पहले कहना चाह रही थी, आपने मौका मुझे देर से दिया। Amir Raza साहब को मैं बहुत पहले से जानती हूँ, मेरी उनसे ज़ाती मुलाकात है, वो उन्हें याद भी होगी। आ, Amir Raza साहब ने कितनी अच्छी एक बात कही कि अवध में जहाँ के वो हैं राम राम से जवाब देता, गंगोत्री का जिक्र किया, रामायण, उनके काम से हम सब वाकिफ़ हैं। मैं सिर्फ उनसे ये जानना चाहती हूँ कि उन्होंने बातचीत में एक बात ये भी कही कि हम इतना लचीला अपना रुख रखें कि कोई भी व्यक्ति को अपना मतांतर होने का हक हो।
जी।
बिल्कुल आपने वाजिब फरमाया। Amir Raza साहब, मैं आपसे यहाँ पर यह कहना चाहती हूँ कि जितनी अदा के साथ आज की डिबेट शुरू होते ही इसी पैनल पे मौजूद Shoaib Jamai जो हैं, उन्होंने जिस तरह से मेरे ऊपर इतने आरोप लगा दिए, क्या आप उसकी हिमायत करते हैं या खिलाफत करेंगे? पहले तो यहाँ पे अपना स्टैंड क्लियर करिए, तब बड़ी बात में आपका स्टैंड जानूं। And you should have criticized.
जी जी ज़रूर ज़रूर आ इजाज
आपको तो सबसे पहले शुरुआत वहीं से करनी चाहिए कि ये उन्होंने गलत किया था। आप आर्टिस्टों को कह रहे हैं ना, आर्टिस्टों की इज्जत रहनी चाहिए।
जी नहीं नहीं।
आपके सामने यहीं पे कलाकार से कोई यदि बेअदबी से पेश आ रहा, जबकि बात मैंने शुरू भी नहीं की थी, लेकिन आपने देखा था कि किस तरह उन्होंने बात की थी।
देखिए देखिए जी
तो पहले तो I think we should start, अपने से प्रैक्टिस शुरू हो तब हम बड़ी बड़ी बात करें।
जी
बड़े अदब के साथ आपके साथ अर्ज कर रही हूँ।
मैं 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 ज़रूर ज़रूर आपकी देखिए मैं असल में आ, मैंने डिबेट जब ज्वाइन की थी तो आप पे अटैक चालू था। I am sorry I didn't realise what and why it was happening but देखिए an attack on artist is intolerable.
देखिए ये जो, देखिए ये जो अदा है ना आपकी, हंस करके बात को टाल देना, देखिए यही तो you should have condemned this.
नहीं नहीं मैं टाल नहीं रहा हूं।
Why don't you condemn?
देखिए मैं आपके ऊपर of course I can I condemn
You want, you want no, आप चाहते हैं भाई साहब
Malini ji,
listen to me
मेरी बात सुने, हम लोगों ने साथ
Malini जी आप मुझसे
आप मेरी बात सुने
खाना खाया है, आप,
पूछ लीजिए।
आई
मालिनी जी, मालिनी जी आप कलाकार हैं,
आप जानते हैं,
अरे आप मुझे मुझे
मैं आपकी इज्जत
आप कह रहे हैं कि
जवाब तो देने
करता हूं।
जिन्होंने खत लिखा है,
दीजिए मालिनी जी।
नहीं मालिनी जी आप कलाकार हैं, मैं आपकी इज्जत करता हूं, लेकिन मेरा एक सवाल भी है मैडम, अगर
जिन्होंने खत लिखा है, आप कह जी एक बात और कह लूं,
मालिनी जी
मेरा एक सवाल भी है आपसे।
देखिए आपसे तो मैं बात नहीं कर रही हूँ, जमाई जी
नहीं मालिनी
मा, मालिनी जी मुझे
आप चुप रहें,
जी,
मुझे
Amir Raza साहब से मैं बात कर रही हूँ, आप
मुझे
नहीं नहीं
खामोश रहें। आपने तो आज पूरे देश को बता दिया आप क्या हैं।
जी जी।
रजा साहब को मैं जानती हूँ, वे खुद एक बहुत
जी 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 नहीं, देखिए आपको मेरी बात का बुरा
मालिनी जी
अजीम शख्सियत हैं,
लगा है तो मैं माजरत
मा,
मुझे उनसे बात करने दीजिए प्लीज, आप खामोश रहें जी।
खा हूँ, लेकिन आपसे सवाल भी है मेरा कि जिस तरीके से आप एक कलाकार हैं, आप एक कलाकार हैं, आपको अपनी बात कहने की आज़ादी है।
Malini ji in no uncertain terms with no ambiguity I will have I will condemn the attack on you.
आपने कहा कि आप 2014 में चल के आई थी award,
I will always condemn the attack on any artist for no rhyme or reason, especially an artist of your caliber.
तो ये मुझे कहना नहीं चाहिए था।
I definitely condemn the attack.
समय मेरे पास
There is
मेरा कैलिबर
समय मेरे पास समय नहीं है।
40 कलाकारों पर अपनी, तो मालिनी जी सवाल ये
Ashok Pandit, Ashok Pandit, Ashok Pandit, Ashok Pandit को मैं एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक Shoaib Jamai, ये अब आपने अपनी बात को रख लिया। आप कह रहे हैं मैं Malini Awasthi की इज्जत करता हूं, लेकिन आपने जो बयान दिए वो सही नहीं थे।
अमित अमित
मैंने आपको बोला भी ब्रेक से पहले भी।
नहीं, मैंने कहा कि अगर
Let Ashok
अमित जी
मेरी बात का बुरा लगा है तो
Pandit come in for thirty second,
अमित
माजरत
let Ashok
जी
चाहूंगा, लेकिन सवाल
Pandit come in. Shoaib Jamai,
अमित जी अमित जी मैं अमित जी
यथावत है।
okay, Shoaib Jamai, okay, Ashok Pandit भी आए थे, Ashok Pandit भी आए थे उसमें।
मैं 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 रजा साहब से मुखातिब होना चाहता हूं। मैं रजा साहब से मैं रजा साहब से मुखातिब होना चाहता हूं।
Ashok Pandit दस सेकंड आपके पास, सॉरी मेरे पास दस सेकंड है।
रजा साहब रजा साहब रजा साहब आपने कहा कि आर्टिस्ट का कोई पॉलिटिक्स से लेना देना नहीं होता है। मैं आपसे मुखातिब होना चाहता हूं। मैं यह प्रूव करना करूंगा इस शो पे कि जितने भी जो उनतालीस उनचालीस लोगों ने जो साइन किया हुआ है ये पॉलिटिक्स से कैसे जुड़े हुए हैं। ये 1984 के राइट्स के दंगों में जब सिखों
शुक, शुक्रिया सर, मेरे पास समय नहीं है। mob lynching पर aar paar आ, में हम हमेशा विश्लेषण करते हैं और इस बार भी करेंगे। भीड़ तंत्र किसी भी सभ्य समाज पर कलंक की तरह है। इस तरह की वारदातों को अंजाम देने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन सद्भावना के लिए जरूरी है कि इन वारदातों को जाति, धर्म और के चश्मे से ना देखा जाए और इसमें अपना एजेंडा ना चला जाए। नमस्कार, चलते हैं अगले शो पर। हम तो पूछेंगे का खास शो।